नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो से शुरू कर रहा हूं। दोस्तों हम लोग देखते थे Tom and Jerry करके एक कार्टून आता था टीवी पे और उसको किस टाइप से क्रिएट किया जाता था। आज के इस वीडियो से हम शुरू कर रहे हैं उस टाइप के कार्टून को बनाना। आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं ये जो यहाँ पे एक कैरेक्टर है जो इसको बिल्ली बोलते हैं और इसको हम अरेंज करेंगे Animate CC में जाके और उसके बाद हम जो है इसका जो अगेंस्ट में जो मतलब रैट होता है जो इसको चूहा बोलते हैं उसको भी हम अरेंज करेंगे और उसके बाद हम उसको एनिमेट करेंगे जो Tom and Jerry करके आता था उस टाइप के कार्टून को। इसका देखिए मैंने अलग से इसका जो हैंड होता है, जो हाथ है, इसका मैंने क्रिएट कर रखा हूँ इस टाइप से और इसका कैरेक्टर को है कुछ इस टाइप से है। तो चलिए हम Animate CC में जाते हैं और यहाँ वहाँ पे जाके इसको हम अरेंज करेंगे प्रॉपर ढंग से, जिससे हमें एनिमेशन में आसानी हो। तो दोस्तों ये हमारे पास जो है कैट है और कार्टून हैंड है। हम इसको क्या करते हैं, यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं Animate CC में। यहाँ से मैं Animate CC में ड्रैग एंड ड्रॉप किया, ये हमारे पास तीनों कैरेक्टर जो है आ गया। अब हम इसको क्या करेंगे, अलग-अलग हम क्रिएट करेंगे। तो हम इसको करते हैं सेलेक्ट किए और F8 press करते हैं और सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। उसी टाइप से इसको भी F8 press करते हैं, सिंबल में कन्वर्ट करते हैं और इसको भी हम F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। ये तीनों को हमने अलग-अलग कैरेक्टर पे सिंबल में कन्वर्ट कर दिए। और अब हम क्या करेंगे, वन बाय वन आपको जो है पहले इसकी सेटिंग करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए ये देखिए आउटलाइन आ रहा है, इस टाइप से आउटलाइन हमको नहीं चाहिए, यहाँ जो आउटलाइन आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, मान लीजिए हम पहले इस कैरेक्टर को जो है सेट करते हैं, बीच वाले कैरेक्टर को। तो हम इस पे अंदर जाते हैं। इससे अंदर जाने के बाद हम क्या करेंगे, इसके हेड को अलग से रखेंगे। ये जो हेड है इसको हम F8 press करते हैं, अलग कर दिए। और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो बॉडी है ये और ये इतना पार्ट को हम F8 press करते हैं। और ये जो हाथ है दोस्तों, हम हाथ को पूरे को एक साथ रखेंगे, F8 press करते हैं और इस हाथ को पूरे को हम एक साथ रखेंगे। और इसी तरह से जो है लेग को, ये पूरा लेग को एक साथ रखेंगे और इस लेग को भी हम पूरा एक साथ रखेंगे। तो इस टाइप से हमने जो है इसको हम क्रिएट कर दिए। और इसका जो टेल है, मतलब पूंछ जिसको बोलते हैं, पूंछ को हम अलग रखेंगे। तो इस टाइप से हमने इसको क्रिएट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम अरेंज करते हैं। हेड जो है सबसे ऊपर रहेगा और ये लेग जो है पीछे कर देता हूँ।
इसको भी हम पीछे कर देते हैं, इस हाथ को हम पीछे करते हैं और इसके टेल को भी हम पीछे कर देते हैं। ये हो गया। अब हमें क्या करना है, जो ये आउटलाइन दिख रहा है जो कि हमें अच्छा नहीं लग रहा है, इस आउटलाइन को हमको हटाना है यहाँ से। हम इसके अंदर जाते हैं। इसके अंदर जाने के बाद जो है हेड के अंदर हम गए। हेड के अंदर जाने के बाद हम इसको अलग-अलग करेंगे। जैसे इसका लिप्स जो है एफ एट प्रेस करके अलग कर लेते हैं और इसके जो आई है इसको भी हम अलग करेंगे। कंट्रोल एक्स करते हैं और कंट्रोल शिफ्ट we same जगह पे प्लेस हो गया। इसको हम एफ एट प्रेस करके अलग कर दिए। ये तो हमारा अलग हो गया, ये हमारा अलग हो गया। अब इसके अंदर जाते हैं, देखिए ये एक पूरा एलिमेंट है एक साथ। तो हम क्या करेंगे, अगर आपको इसको हम इसके ईयर को भी हम एनिमेट करेंगे। ईयर को हम यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से कट करते हैं। कट करने के बाद हम जो है यहाँ पे कंट्रोल we करेंगे और इस पार्ट को हम क्या करेंगे, कंट्रोल एक्स करते हैं और एक लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल we, और इसको हम रखेंगे इसके नीचे। इसको भी हम एफ एट प्रेस करते हैं, इसको भी एफ एट प्रेस करते हैं। इसी टाइप से यहाँ पे जो है इस ईयर को भी हम बाहर रखेंगे, इसको भी कंट्रोल एक्स किए, यहाँ पे एक लेयर बनाए और इस टाइप से हमारा हो गया। इसको भी एफ एट प्रेस करके सिंबल कन्वर्ट करते हैं। तो दोस्तों Animate CC में जितने भी कैरेक्टर होंगे सभी को आपको सिंबल में पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा, तभी वो एनिमेट प्रॉपर ढंग से हो पाता है। अब इसके अंदर जाते हैं, इसका जो आउटलाइन है थोड़ा सा हम इसको मोटा कर देते हैं, थोड़ा सा और मोटा इतना कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर जाते हैं और इसके अंदर जाने के बाद इसके आउटलाइन को हम यहाँ पे मिटा देते हैं, जो कि सही से अरेंज कर देते हैं। मतलब यहाँ से रिमूव टूल लेते हैं यहाँ से, और इसको मैं यहाँ से सिर्फ इसके आउटलाइन को हम मिटाते हैं। इस टाइप से हमने इसको मिटा दिए यहाँ से। और अब बाहर जाते हैं, अब देखिए कुछ इस टाइप से ये हो गया। और इसी टाइप से जो है यहाँ जो है इसको हम मिटा देते हैं, यहाँ पे इस लाइन को हम मिटा देते हैं यहाँ से। देखिए अब एक साथ लगता है कि जुड़ा हुआ है। अब देखिए कुछ इस टाइप से हमारा जो है कैरेक्टर क्रिएट हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके आई को ब्लिंक करवाएंगे। आई को चलो बाद में हम ब्लिंक कराते हैं, और पहले हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे ठीक हो गया। उसके बाद हम बाहर जाते हैं। बाहर आने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, इस बॉडी में जो है इसके नेक जो है, नेक को हमको यहाँ से डिलीट करना पड़ेगा, आउटलाइन को। तो हम यहाँ से आउटलाइन को कुछ इस टाइप से हम डिलीट कर देते हैं।
इतना दूर तक। अभी देखिए ये हमारा जो है इस टाइप से बन गया। अब इसी टाइप से इस हाथ में जाते हैं। इस हाथ में जाने के बाद हम क्या करेंगे, इस आउटलाइन को हमको यहाँ मिटाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, इस हाथ के अंदर हम गए हैं और इस हाथ को भी हमको तीन भागों में डिवाइड करना है क्योंकि हमको प्रॉपर ढंग से एनिमेट करना है। तो क्या करेंगे, इसके अंदर जाते हैं, इसको यहाँ से कट करते हैं और एक लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वी, और इसको भी हम अलग कर लेते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वी, और सभी को सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं। एफ एट प्रेस करते हैं, एफ एट, एफ एट। और अब क्या करेंगे दोस्तों, इसके जो आउटलाइन है यहाँ से हमको यहाँ से मिटाना पड़ेगा। तो हम इसके अंदर जाते हैं, यहाँ से मैं इसको डिलीट कर देता हूँ यहाँ से इस टाइप से। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से थोड़ा सा हम रिमूव करेंगे इतना, ठीक है। अभी देखिए इस टाइप से हमारा हो गया, ये हाथ हमारा प्रॉपर हो गया। और उसके बाद इस हाथ में भी हम जाते हैं, यहाँ से यहाँ से इस हाथ में जाने के लिए क्या करेंगे, इसको हमको थोड़ा सा रिमूव करना होगा इसके, तो हम इसके अंदर जाते हैं, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ तक चलिए मैं रिमूव कर देता हूँ, इतना दूर तक। वापस जाते हैं, देखिए इस टाइप से हो गया। अब हम क्या करेंगे, इस हाथ में जाते हैं और इसको हम यहाँ से कट कर लेते हैं और एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट we, और इसको भी हम अलग कर लेते हैं और सभी को सिंबल में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ से देखिए ये हाथ को हमको मिटाना है, यहाँ से इरेजर टूल लेते हैं, इस टाइप से हम इसको मिटा दिए, ये हो गया। अभी क्या है देखिए, अब पैर को भी हमको करना पड़ेगा, तो हम एक जो है इसको भी हम मिटाते हैं यहाँ से, लाइन हमको दिखना नहीं चाहिए, पूरा बॉडी जो है एक साथ लगना चाहिए। तो इसको मैं यहाँ से इरेज कर देता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, अब देखिए ये हो गया। देखिए पूरा बॉडी अब मिक्स हो गया कहीं। और इसी तरह से हम इसको भी, इसको हम क्या करेंगे, इस लेग के अंदर जाते हैं और यहाँ पे भी हमको तीनों को अलग-अलग करना है। यहाँ से कंट्रोल एक्स करते हैं, एक लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वी, इसको भी अलग कर लेते हैं और सभी को सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, हो गया। अब क्या करेंगे, ये जो है इस पैर को हमको यहाँ से लाइन को डिलीट करना है इस टाइप से। हो गया। ये हमारा जो है यहाँ रहने देते हैं। अब इसके पैर के अंदर जाते हैं, इसको भी हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और यहाँ पे एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वी, और इसी तरह से इसको कंट्रोल एक्स, एक लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वी। आप तीनों को सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं और इसको भी हम क्या करते हैं, इसके आउटलाइन को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब दोस्तों देखिए ये कैरेक्टर हमारा जो है प्रॉपर ढंग से ये बन गया है, तैयार हो गया है। लेकिन इसमें थोड़ा सा हमको जो है अरेंज कर, सेटिंग करने की और ज़रूरत है। आप सेटिंग कैसे करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अभी क्या है भाई, ये एनिमेट करेंगे तो कुछ इस टाइप से देखिए बीच से एनिमेट हो रहा है, लेकिन हमें बीच से नहीं करना है। इसको हमको जो ये यहाँ पे पॉइंट है इसको हमको यहाँ पे लेकर आना पड़ेगा कि ये हमें यहाँ से एनिमेट हो। ठीक है, अब उसके बाद हम तो हम क्या करेंगे, पहले यहाँ से हम क्या करते हैं, आउटलाइन पे क्लिक करते हैं और सही से हमें दिखाई दे कि हम पॉइंटर को कहाँ रखें। तो इस पॉइंटर को हम रखते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये पैर का पॉइंटर है, इसको रखेंगे हम यहाँ पे। इस पैर का पॉइंटर है, इस पैर के पॉइंटर को हम रखेंगे यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे रखते हैं। और ये जो पूंछ है, इस पूंछ को पॉइंटर को हम यहाँ से जो कि इस टाइप से एनिमेट हो सके। इस हाथ का पॉइंटर जो है हम यहाँ पे रखेंगे, इस हाथ का पॉइंटर हम यहाँ पे, और जो हेड है, हेड का पॉइंटर हम यहाँ पे रखेंगे। अब ये हमारा जो है प्रॉपर बन गया है। लेकिन अब क्या हुआ, एक चीज़ और है, इस हाथ के अंदर जाते हैं तो ये तीनों को भी हमको सेट करना पड़ेगा सही तरीके से। तो इस पॉइंटर को हमको यहाँ पे रखना है, इस पॉइंटर को यहाँ पे, ये हाथ को यहाँ पे, ठीक है। ये हो गया हमारा, जो कि यहाँ से मूवमेंट करें तो कुछ इस टाइप से मूवमेंट होगा, और इसको अगर रोटेट करें तो यहाँ से रोटेट होगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसी टाइप से इस हाथ को भी हमको करना है, तो यहाँ से आउटलाइन में कर देते हैं और इसको यहाँ पे, इसको यहाँ पे, ये यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से पैर के अंदर जाएंगे, पैर के अंदर भी तीन पार्ट है, इसको यहाँ और ये यहाँ पे, इस पैर के अंदर भी तीन पार्ट है, ये हो गया। अब ये कैरेक्टर जो है प्रॉपर सेट हो गया। आई का एनिमेशन जो है हम ऑलरेडी बहुत सारे कैरेक्टर में आपको दिखाए हैं, लेकिन फिर भी मैं इसको दिखाऊंगा कि आई का ब्लिंक कैसे कराया जाता है और हर जगह अलग-अलग आई का ब्लिंक कराना है हमको, तो वो भी किस टाइप से हम कराएंगे। अब क्या है, इसके हाथ को हम सेट करेंगे। जो हथेली होता है, इस हथेली को हमको बहुत सारा हमने आपको दिखाए थे Illustrator में, देखिए ये बना हुआ है। इस हथेली को भी हम यहाँ पे रखेंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इसके अंदर जाते हैं। इसके अंदर जाने के बाद हम हथेली के अंदर जाते हैं। हथेली के अंदर जाने के बाद हम उस कैरेक्टर, ये जो हमारे पास है, इसको इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से हम जाते हैं, यहाँ से इंपोर्ट करते हैं। यहाँ से हम कार्टून हेड और इसको हम यहाँ से इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट। अब ये जो हाथ है, ये हाथ हमारा ये है, तो हम इसको यहाँ से क्या करते हैं, कट कर लेते हैं और हम इस हथेली के अंदर जाते हैं और यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं, हम जो कि इस पे रखेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए ये जो पूरा हाथ है एक साथ हम थोड़ा सा बड़ा करते हैं, जो कि हमारा इस हाथ पे बैठ जाए। हम इसको क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं और इसको मैं देखते हैं यहाँ पे ये इतना बड़ा रहेगा ये, ठीक है। और इसी को हम कर, क्या करते हैं, यहाँ से कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद हम इसके अंदर जाते हैं। इसके अंदर जाने के बाद इसको हम डिलीट करते हैं और पेस्ट कर देते हैं, जो कि दोनों हाथ हमारा सेम हो। और इसको राइट बटन क्लिक करते हैं, ट्रांसफॉर्म में जाते हैं और फ्लिप कर देते हैं। देखिए ये हाथ हमारा इधर आ गया। अब इसको यहाँ से हम डिलीट करते हैं और वन बाय वन हम यहाँ पे सेटिंग करेंगे। तो क्या करते हैं, सभी को सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं। F six, F eight, F eight, सभी को हम सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। चलिए हमने कर दिया सिंबल में कन्वर्ट। अब हम क्या करेंगे, ये जो है हमारा शुरू का हाथ, वन का हाथ ये रहेगा, ठीक है, ये हमारा वन रहेगा। यहाँ से हम यहाँ पे रखते हैं और इसका जो है पॉइंटर हम यहाँ पे रखते हैं, ये इस टाइप से, ठीक है, ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से सभी को कट करते हैं। कट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको डिलीट कर देते हैं। कट करने के बाद एक फ्रेम बनाएंगे, एफ सिक्स प्रेस करते हैं, कंट्रोल we, और इसको मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ और इसको यहाँ पे रखते हैं और इसका पॉइंटर यहाँ इस टाइप से, ठीक है। इसको यहाँ से कट करते हैं, एफ सिक्स प्रेस करते हैं, फिर से कंट्रोल we, इस बार इसको हम डिलीट करते हैं, इसको रखते हैं, इसका पॉइंटर भी हम यहाँ रखते हैं, control X, F six press करते हैं, इसको डिलीट करते हैं। अब इस टाइप से जो है हमें सभी को एक बार अरेंज करना पड़ेगा। तो हम थोड़ा सा फास्ट कर लेता हूँ, जल्दी जल्दी अरेंज कर लेता हूँ इसको। तो दोस्तों मैंने इस टाइप से जो है सभी हाथ को यहाँ पे मैंने लगा दिया है अपने अकॉर्डिंग। अब जो जिस भी हथेली की हमको ज़रूरत होगा वो हथेली ऑटोमेटिक हम ला सकते हैं इसको। हम इसके बाहर जाते हैं, बाहर आने के बाद हम इसको क्या करते हैं, यहाँ से हम पॉज कर देते हैं जो कि हमें रुका रहे।
अब इसके बाहर जाते हैं, यहाँ से भी हम ये कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे दोस्तों कि इस हाथ को भी हम सेट करेंगे सेम तरीके से। तो हम इसको टाइम वेस्ट ना करके हम इसको जो है उस टाइप से हम सेट कर लेंगे। ये वीडियो दोस्तों बहुत लंबा हो रहा है, हम आगे का इसका जो काम है नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेके आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए थैंक यू।